One Piece में हम ढेर सारे यूनिक और मिस्टीरियस कैरेक्टर से मिले हैं, बट इन सभी में दो ऐसे कैरेक्टर हैं जो इन सभी से अलग हैं। हम सभी इन दोनों के बारे में जानना चाहते हैं, इनकी इंटेंशंस, पावर, बैकग्राउंड। लेकिन हजार से ज़्यादा एपिसोड के बाद भी हमारी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हुई है। हमें बहुत कम पता है इनके बारे में। Shanks और Dragon, ये दोनों आपस में क्या कनेक्शंस रखते हैं, इनके स्टोरी में रोल्स क्या हैं, तो आज हम इस वीडियो में इन दोनों के बारे में ही बात करने वाले हैं। अगर तुम्हें टॉपिक पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं Shanks के साथ। 25 सालों के बाद भी हम इस कैरेक्टर के बारे में बहुत ही कम जानते हैं, इसकी पावर्स, इंटेंशन, गोल, कहाँ पैदा हुआ और क्यों। Shanks जब स्टोरी में दिखाया गया था सभी का फेवरेट बन गया था। Shanks ही वो रीजन था जिसकी वजह से लूफी ने इतनी बड़ी जर्नी शुरू करी और वो एक पायरेट बना। Shanks स्टोरी में दिखता रहा है बहुत ही कम टाइम के लिए। Shanks वो पहला Yonko था जिसको हमने स्टोरी में देखा था, बट स्टिल हमें उसके बारे में बहुत ही कम जानते हैं। हमें Whitebeard, Kaido, Big Mom इन सभी के गोल्स के बारे में एंड में पता चल गया था, बट अभी तक Shanks के बारे में हमें नहीं पता चला है। जैसा अब तक हम Shanks को जान पाए हैं और उसके नाम का मतलब जो लिया गया है एंकर से। एंकर के जो ऊपर का पार्ट होता है उसे शैंक कहते हैं, जो उसे डायरेक्शन और बैलेंस देता है। तो स्टोरी में Shanks का भी यही रोल है, जो लूफी को डायरेक्शन देना और वर्ल्ड में बैलेंस बनाए रखना। Shanks स्टोरी में हर जगह पहुंच जाता है जहां पर चीजें बिगड़ने वाली होती हैं। Shanks को हमने पहली बार ये करते हुए व्हाइट बियर्ड की शिप पे देखा था, जहां वो ब्लैक बियर्ड के बारे में उसे वार्न करने आया था कि ब्लैक बियर्ड के हाथों में अगर पावर लगती है सबसे पहले वो उसी की पोजीशन के लिए आएगा। और Shanks एस को भी रोकना चाहता था क्योंकि उसे पता था कि अभी वो टाइम नहीं है जहां एस ब्लैक बियर्ड से लड़े। Shanks यहाँ पर मरीन फोर्ड जैसे इंसिडेंट को रोकना चाहता था, बट वो हुआ क्योंकि व्हाइट बियर्ड ने उसकी बात नहीं मानी। आगे हम Shanks के बारे में मरीन फोर्ड आर्क में सुनते हैं, जहां पर मोमोंगा बताता है कि एस को बचाने व्हाइट बियर्ड आएगा और काइडो इस सिचुएशन का फायदा उठाना चाहता है, बट Shanks उसे रोक लेता है रास्ते में ही। हम काइडो वर्सेस Shanks की फाइट के बारे में ज्यादा तो नहीं जानते हैं, बट जैसा मुझे लगता है पक्का Shanks ने काइडो को बिना फाइट के उसे नेगोशिएट करके रिट्रीट करवा दिया होगा, जो Shanks ज्यादातर करता है। मरीन फोर्ट पे Shanks का अपीयर होना इसी तरफ इशारा करता है कि इसका मेन गोल वर्ल्ड में स्टेबिलिटी बनाए रखना है। Shanks ने मरीन फोर्ट पे पहुंच के अकाइनु को रोका और वॉर को खत्म करवाया। अब आते हैं Shanks के मोटिव पे। Shanks जिसका मेन मोटिव ज्यादातर स्टेबिलिटी बनाए रखना होता है, जहां तक कि गोरोसे ने भी कहा था कि Shanks वो आदमी नहीं है जो दिक्कत खड़ी करे, but Shanks completely world government की साइड भी नहीं है, क्योंकि लकी रू ने स्टोरी में बताया था कि इन्होंने हिटो हिटो नोमी मॉडल नीका गवर्नमेंट से चुराया था और हमें पता है कि गवर्नमेंट उसे प्रोटेक्ट कर रही थी। तो Shanks वर्ल्ड गवर्नमेंट से हेट भी नहीं करता है, बाकी Yonko से अननेसेसरी फाइट भी नहीं करता है, उसे एडवर्ड की तरह फैमिली भी नहीं चाहिए, तो Shanks को चाहिए क्या? सो यहाँ पर एक डिफरेंट एंगल हो सकता है जो हमने सोचा भी नहीं अभी तक। What if Shanks और मंकी डी Dragon के गोल्स क्लैश करते हो और Shanks का मॉर्टल एनिमी यही मिस्टीरियस कैरेक्टर हो, यानी Dragon. हम Dragon के बारे में Shanks से भी कम जानते हैं, जबकि वो लूफी का फादर है और वर्ल्ड गवर्नमेंट का डायरेक्ट एनिमी यानी रेवोल्यूशनरी आर्मी का हेड है। Dragon जिसने अपना एक फ्रंट बनाया है वर्ल्ड गवर्नमेंट को अपोज करने के लिए। हमने अभी तक Dragon की पावर के ग्लिम्पसेस ही देखे हैं। Dragon जो मरीन्स का ही पार्ट था, बट उसके करप्ट सिस्टम और वर्ल्ड गवर्नमेंट की ट्रू इंटेंशन जानने के बाद उसने उसे टेक डाउन करने के लिए काम किया और ऐसे जन्म हुआ रेवोल्यूशनरी आर्मी का। Dragon का मेन गोल है वर्ल्ड गवर्नमेंट को उखाड़ फेंकना और न्यू जस्टिस सिस्टम इंप्लाई करना इस वर्ल्ड में, जहां पर रियल सेंस ऑफ जस्टिस हो, ना कि पर्दे के पीछे की डिक्टेटरशिप। और इस चीज को करने के बाद पूरे वर्ल्ड का पावर बैलेंस बिगड़ जाएगा या फिर कहो खत्म हो जाएगा। पर यह तो Shanks के आइडियल पे ही मूत रहा है। हाँ, Shanks और Dragon के मोटिव एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट हैं। अभी तक हमने इन दोनों की मीटिंग भी नहीं देखी है, बट हमारे पास एक इंसिडेंट है जहां चैप्टर 96 में कुछ दिखता है। जब मिहॉक Shanks से मिलने जाता है तो वहां Shanks जो पहली चीज कहता है कि मेरा मूड बहुत ही खराब है, और हम उसके क्रू को भी देख सकते हैं कि वो भी ऐसे ही मूड में बैठे हैं। बट Shanks को क्या चीज एंग्री कर सकती है? हमने इस कैरेक्टर को ज्यादातर खुशी देखा है, हमने बहुत ही कम टाइम पर Shanks को गुस्से में देखा है, लाइक ये और मरीनफोर्ड पर। इसी चैप्टर से थोड़ा पहले हम देख सकते हैं कि नामी न्यूज़पेपर में ये पढ़ती है कि the world sure in turmoil and there was another rebellion in Villa. तो शायद यही वो न्यूज थी जिसकी वजह से Shanks इरिटेट हुआ था। और ये चीज आगे में ओडा कंफर्म भी करते हैं। जब नोलैंड विला आया था तब ये टाउन एक हैप्पी टाउन था, बट अब इस जगह पर वॉयलेंस ही वॉयलेंस है और एक डेंजरस कंट्री बन गई है। हमें पता है कि विला Grand Line के पास है, तो ये हो सकता है कि Dragon जब लॉकडाउन में था तो वो विला के लिए जा रहा हो और उसे रास्ते में लूफी दिख गया हो। और हम कुमा के पास में भी देख सकते हैं कि Dragon लूफी की खबर रखता है स्टार्टिंग से ही। Dragon जो विला में वॉर चाहता था ताकि वहां के कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो सके, बट Shanks जो इस चीज के अगेंस्ट में था। आगे हमें Shanks का व्यू मिलता है रेवोल्यूशनरी आर्मी के ऊपर एस की नॉवल में, जहां पर Shanks और बेन बैकमैन आपस में बात करते हैं और बोलते हैं कि एस काफी नाइव है और वो एक फाइटर है, ना कि कोई पायरेट, तो उसे रेवोल्यूशनरी आर्मी ज्वाइन करनी चाहिए, ना कि वॉरलॉर्ड या फिर पायरेट बनना चाहिए। तो बेन बैकमैन यहाँ पर रेवोल्यूशनरी आर्मी को वर्ल्ड गवर्नमेंट का डायरेक्ट एनिमी मानता है, ना कि पायरेट्स को। हमें यह भी पता है कि Shanks और Dragon आपस में ज्यादा व्यू पॉइंट शेयर नहीं करते हैं, हमने उन्हें एक दूसरे के बारे में बात करते हुए भी नहीं देखा है, पर क्या पता आगे वो हमें एक दूसरे के अगेंस्ट में ही मिले because of their ideologies. तो आगे जब ये लोग मिलते हैं तो हमें यहाँ पर एक चीज देखनी होगी कि लूफी किसे चूज करता है, अपने फादर को या फिर मेंटोर को। ये चीज देखने लायक होगी लूफी किसके ज्यादा क्लोज है। लूफी वैसे तो काफी ओपन पर्सन है, हम उसके बारे में काफी कुछ जानते हैं, बट स्टिल कुछ चीजें हैं जिसे लूफी नहीं दिखाता है, वो स्टोरी में हमें धीरे धीरे रिवील होती हैं। तो Dragon वर्सेस Shanks ये टॉपिक काफी डिबेटफुल है, और अगर ऐसा कुछ होता है तो ये चीज स्टोरी को कंप्लीटली चेंज कर देगी। यहाँ पर कुछ लोग Shanks के फेवर में होंगे और कुछ लोग Dragon के फेवर में, दोनों की पावर्स के चर्चे होते हैं स्टोरी में। बट जिस तरह का कैरेक्टर Dragon का है वो अननेसेसरी फाइट को अवॉइड करता है अनलेस वो चीज उसके रास्ते में ना हो। जैसा उसने ब्लैक बेड के साथ किया था, उसने उससे फाइट करने की जगह रिट्रीट किया था ताकि इस फाइट में उसकी मैन पावर लॉस ना हो, क्योंकि वैसे उसके पास काफी छोटी आर्मी है और उसे वर्ल्ड गवर्नमेंट और मरीन से लड़ना है, तो उसका गोल ज्यादा बड़ा है। तो आगे स्टोरी बताएगी क्या होता है। खासकर मैं लूफी के उस डिसीजन का वेट कर रहा हूं कि वो अपने फादर के डिसीजन के साथ मिलकर वर्ल्ड गवर्नमेंट को डाउन करना चाहेगा या फिर Shanks के प्लान का ही पार्ट बना रहना चाहेगा। तो आज के लिए इतना ही, बस मिलते हैं बहुत जल्द कुछ अच्छे टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए भूल ना जाना मुझे। See you in the next video.